Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Guys, आज जो face pack मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ वो है झाइयों के लिए। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा झाइयाँ हो गई, आपको झाइयों की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ये face pack आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाला है। तो गाइस जो है काफ़ी देखा गया है कि झाइयों की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है लोगों में, क्योंकि आजकल का ऐसा जो है दिनचर्या हो गया है कि लोगों को जागना, रात रात भर काम करना, इन सब की वजह से डार्क सर्कल, झाइयाँ, इन सब की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हो जाती हैं। तो गाइस कुछ चीज़ें मैं आप लोगों के साथ क्लियर करना चाहूँगी कि केवल face pack के यूज से ही आप अपनी झाइयों को, अपने dark circles को रिमूव नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको अच्छी तरीके से अपना डाइट मेंटेन करना होगा, फल सब्जियाँ ये सब खानी होगी और आपको पानी बहुत ज़्यादा पीना होगा। आपको दिन में कम से कम आठ से दस ग्लास पानी ज़रूर पीना चाहिए एंड आपको आठ घंटे, सात आठ घंटे की नींद ज़रूर लेनी चाहिए। अगर आपका डाइट सही है, आपका दिन का रूटीन सही है, तभी आपको इससे face pack work करेगा। अगर आप सोचते हैं कि केवल face pack के यूज़ से ही जो है ये रिमूव हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। आपको जो है थोड़ा अपना डाइट प्लान भी चेंज करना होगा, थोड़ा अपनी दिनचर्या में भी चेंजेस लाने होंगे। तो गाइस और एक चीज़ आपको क्लियर करना चाहते हैं कि काफ़ी देखा गया कि जैसे कि आप ये face pack, कोई भी face pack use करना स्टार्ट करते हैं तो आपकी जो प्रॉब्लम्स है वो धीरे-धीरे कम होती जाती हैं, वो धीरे-धीरे दूर होती जाती हैं। लेकिन आप एक आध महीने इसको यूज़ करते हैं एंड उसके बाद इसको यूज़ करना बंद कर देते हैं, तो धीरे-धीरे क्या होती है कि जो आपकी प्रॉब्लम्स दूर हो गई हैं, दाग धब्बे जो भी जिस चीज़ के लिए आप face pack use कर रहे हैं वो धीरे-धीरे फिर से आना स्टार्ट हो जाती हैं। तो गाइस जैसे कि आप इसको यूज़ कर रहे हैं, वन मंथ आप इसको रेगुलर यूज़ कीजिए ताकि आपकी जो dark circle झाइयाँ हैं वो दूर हो जाए। बट आपको इसको पूरी तरह से बंद नहीं करना है, आपको हफ्ते में एक आध बार यूज़ करना है ताकि वो प्रॉब्लम फिर से क्रिएट ना हो। कोई भी चीज़ होती है, किसी भी चीज़ की अगर हम दवा लेते हैं तो जब तक वो पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हो जाती तब तक हम दवा नहीं बंद करते हैं। तो ये घरेलू नुस्खे हैं, कोई घरेलू नुस्खा हो या फिर बाज़ार का कोई प्रोडक्ट हो, तो जो है आप अगर उसका यूज़ कर रहे हैं और लगातार थोड़ी दिन यूज़ करने के बाद आप उसको एकाएक बंद कर देंगे तो वो प्रॉब्लम्स फिर से क्रिएट हो सकती हैं। तो जो है आप एकदम से बंद नहीं करेंगे, आप वन मंथ तक इसका रेगुलर यूज़ कीजिए एंड उसके बाद आपको जैसे लगता है कि आपकी झाइयाँ, dark circles ख़त्म हो गए हैं, तब आपको हफ्ते में केवल एक बार ही इसको यूज़ करना है, बट आप यूज़ करते रहिए। तो गाइस आपको चलिए बताते हैं कि आपको इसे कैसे बनाना है और इसमें मैंने कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स यूज किए हुए हैं।
बट इससे पहले गाइज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ में बेल आइकन को भी हिट कर लीजिए जिससे कि मेरी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिल सके और आप मेरा कोई भी वीडियो मिस ना करें। ऐसे अच्छे अच्छे रेमेडीज़ के नोटिफिकेशन के लिए आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आता है, आपको लगता है कि हाँ ये आपके लिए यूज़फुल होने वाला है, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है कि मैं ऐसे अच्छे अच्छे जो है, जो आपके लिए यूज़फुल हो, ऐसे अच्छे अच्छे फेस पैक्स आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ और मेरे लिए बहुत मायने रखता है आपका एक लाइक। तो गाइस अगर आपको लगे कि हाँ ये रियल में वर्क करेगा आपके फेस पे, आपकी प्रॉब्लम्स पे, तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए आपको बताते हैं इसमें मैंने कौन कौन सी चीज़ें यूज़ की है। इसमें मैंने यूज़ किया है ये उबला हुआ आलू, ये मैंने आधा उबला हुआ आलू लिया हुआ है एंड ये हाफ लेमन नींबू लिया हुआ है एंड ये है थोड़ा सा शहद। और इसमें एक चीज़ हम और ऐड करेंगे, वो है एलोवेरा जेल। यहाँ पे मैंने पतंजलि का एलोवेरा जेल लिया है, पतंजलि का सौंदर्य एलोवेरा जेल, और आप कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हैं। अगर आपके पास एलोवेरा का प्लांट है तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा, आप उसको यूज़ कर सकती हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपको इसको कैसे बनाना है। इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले ये आलू लेंगे। हम ये पूरा आलू नहीं लेंगे, थोड़ा सा फेस पैक बनाएंगे। थोड़ा सा आलू लिया हम मैंने। अब इसको मैश कर देंगे अच्छी तरीके से, इसको मैश कर दीजिए। ये देखिए अच्छी तरीके से आप इसको मैश कर दीजिए, बिल्कुल भी इसमें गट्ठे नहीं होने चाहिए, अच्छी तरीके से मैश हो जाना चाहिए। अब ये आलू मैश होने के बाद इसमें हम थोड़ा सा लेमन ऐड करेंगे, थोड़ा सा लेमन ऐड करेंगे इसमें। एंड वन मोर थिंग जो मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ, जो मेरा सीक्रेट है, वो है आलमंड ऑयल। हम थोड़ा सा आलमंड ऑयल, बादाम का तेल इसमें बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा यूज़ करेंगे। ये था मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। और फिर थोड़ा सा शहद, इसके बाद हम थोड़ा सा इसमें एलोवेरा जेल डालेंगे, थोड़ा सा एलोवेरा जेल। एंड अब मैं इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी।
देखिए, आलू से क्या होता है, आलू में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा होती है एंड ये दाग धब्बों पे बहुत तेज़ी से वर्क करता है। और बादाम तेल बादाम तेल में भी जो है दाग धब्बे और स्किन को ब्राइट करने के बहुत ज़्यादा गुण होते हैं। शहद आपकी स्किन पे चमक लाता है एंड लेमन भी आपकी स्किन को ब्राइट बनाता है। देखिए, अगर ये आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा सूखा है तो आप इसमें जो है गुलाब जल थोड़ा सा ऐड कर सकती हैं। अगर आपको गुलाब जल नहीं ऐड करना है तो आप थोड़ा सा इसमें वाटर ऐड कर सकती हैं। मैं इसमें थोड़ा सा वन स्पून वाटर ऐड करूँगी क्योंकि मुझे ये थोड़ा सा गीला करना है जिससे कि आसानी से अप्लाई हो जाए। अब इसको आपको क्या करना है, आपको अपनी जहाँ झाइयाँ हो, जहाँ डार्क सर्कल हो, आंखों के किनारे और झाइयों पे थोड़ी ज़्यादा मोटी परत इसको लगानी है। अब इसको आपको इस तरीके से आंखों के किनारे किनारे थोड़ी मोटी परत लगा, इस तरीके से झाइयों पे और आंखों के किनारे किनारे थोड़ी मोटी परत लगानी है एंड 10 से 15 मिनट आपको इसको सूखने के लिए छोड़ देना है। और सूखने के बाद हल्के हाथों से रगड़ के आप इसको निकाल दीजिए। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आंखों के किनारे आप थोड़ा सा बादाम का तेल लेके उससे मसाज करेंगे एंड ऐसा आप नाइट में ज़रूर कीजिए। और आपको डार्क सर्कल जल्दी से रिमूव करना है तो आप डेली नाइट में बादाम के तेल से मसाज करके सोइए। आपको ये प्रोसेस डेली करना है एंड ये पैक आपको हफ्ते में दो से तीन बार ट्राई करना है एंड वन मंथ के बाद आपको देखिएगा रिज़ल्ट बिल्कुल साफ दिखाई देगा। एक महीने में आपकी झाइयाँ और डार्क सर्कल बिल्कुल ही रिमूव हो जाएंगे। आपके ऊपर ये एक जादुई इफेक्ट करने वाला है। आप सोचेंगे कि वाह, ये कितना ज़्यादा वर्क करता है, आखिर ये हमें पहले क्यों नहीं पता था। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत अच्छा वर्क करने वाला है आपके फेस पे। और ट्राई करने के बाद आप इसको बताइए कि आपके लिए यूजफुल था। तो गाइज़ ये था मेरा वीडियो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो, आपको ये रेमेडी, ये फेस पैक थोड़ा सा भी यूजफुल लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि ये आपका एक लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है एंड मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर।